नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में iQOO nine five G versus Samsung Galaxy A seventy two का फुल डेप्थ comparison करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो iQOO nine five G में सिक्स पॉइंट टू सिक्स इंच जबकि A seventy two में सिक्स पॉइंट फाइव इंच की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो iQOO nine five G में टू पॉइंट नाइन सिक्स इंच जबकि A seventy two में थ्री पॉइंट ज़ीरो फाइव इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो iQOO nine five G में ज़ीरो पॉइंट थ्री फोर इंच जबकि A seventy two में ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री इंच की थिकनेस मिलती है, जो कि सेम जैसी ही है। अब बात करते हैं वेट की तो iQOO nine five G में दो सौ ग्राम्स जबकि A seventy two में दो सौ तीन ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि सेम जैसा ही है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो iQOO nine five G में A M O L E D जबकि A seventy two में F H D जोड़ समल की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही बीस रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो iQOO nine five G में सिक्स पॉइंट फाइव सिक्स इंचेस जबकि A seventy two में सिक्स पॉइंट सेवन इंच मिलती है। Display resolution iQOO nine five G में ten eighty by two thousand three hundred seventy six और A seventy two में ten eighty by two thousand four hundred मिलता है। Screen to body ratio iQOO nine five G में छियासी दशमलव नौ पाँच प्रतिशत जबकि A seventy two में चौरासी दशमलव आठ छः प्रतिशत मिलता है। बात करें P P I density की तो iQOO nine five G में तीन सौ अट्ठानवे पिक्सेल प्रति इंच जबकि A seventy two में तीन सौ तिरानवे पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो iQOO nine five G में तीन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera देखने को मिलता है और A seventy two की बात करें तो इसमें चार कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera, telephoto camera और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो iQOO nine five G में आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और A seventy two की बात करें तो उसमें तीन डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो iQOO nine five G में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि पांच डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और A seventy two में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें तीन डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं।
आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले सी पी यू, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। जी पी यू की बात करें तो iQOO nine five G में Adreno six hundred sixty जबकि ए सेवेंटी टू में Adreno six hundred eighteen मिलता है। चिपसेट की बात करें तो iQOO nine five G में Qualcomm Snapdragon eight hundred eighty eight plus और ए सेवेंटी टू में Qualcomm Snapdragon seven hundred twenty G मिलता है। बात करें रैम की तो iQOO nine five G में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें आठ गीगाबाइट बारह गीगाबाइट की रैम मिलती है, जबकि ए सेवेंटी टू में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें आठ गीगाबाइट आठ गीगाबाइट रैम मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो दोनों फ़ोन में सेम ही दो वेरिएंट देखने को मिलता है और दोनों फ़ोन में सेम ही एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट दो सौ छप्पन गीगाबाइट की स्टोरेज मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो iQOO nine five G में नहीं है, जबकि ए सेवेंटी टू में अप टू वन टेराबाइट है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो iQOO nine five G में एंड्रॉयड we twelve जबकि ए सेवेंटी टू में एंड्रॉयड we eleven देखने को मिलती है। Battery iQOO nine five G में चार हज़ार तीन सौ पचास एम ए एच जबकि ए सेवेंटी टू में पाँच हज़ार एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो iQOO nine five G में दो कलर्स जबकि ए सेवेंटी टू में चार कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो iQOO nine five G में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि आठ गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ बयालीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपीस, बारह गीगाबाइट रैम दो सौ छप्पन गीगाबाइट स्टोरेज के साथ छियालीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपीस में मिल जाता है। वही अगर बात करें ए सेवेंटी टू की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि आठ गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ चौंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस, आठ गीगाबाइट रैम दो सौ छप्पन गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सैंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो iQOO nine five G में सात फ़ायदे और तीन नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Samsung Galaxy A seventy two की तो उसमें चार फ़ायदे और चार नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में ए सेवेंटी टू आगे है, मेन कैमरा में ए सेवेंटी टू आगे है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में iQOO nine five G आगे है।
दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें एप्पल आईफोन ट्वेल्व है, दूसरा गूगल पिक्सल फोर ए है, तीसरा सैमसंग गैलेक्सी नोट ट्वेंटी है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy S twenty one five G है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।